Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास फोर्थ एंड फिफ्थ के लिए लेकर आई हूँ प्रयास मैथ्स की वर्कबुक के solution, जिसमें हमने देखिए स्टार्ट कर रहे हैं OCR BASELINE ASSESSMENT का solution. तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what will be the sum of the largest three digit number and smallest three digit number. Sum of करना है यानी जोड़ना है आपको। लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर है 999 एंड स्मॉलेस्ट है 100। तो यहाँ पर देखिए जब जोड़ेंगे तो आपको answer मिलेगा 1099, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन है three tens plus sixteen ones. तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पर आप अगर सिक्सटीन वंस को करते हैं तो यहाँ पर देखिए आप सोचेंगे कि, अ, थ्री तो हंड्रेड में आ रहा है और सिक्सटीन में सिक्स, अ, वन में आ रहा है और वन टेन में आ रहा है। बट यहाँ पर जब आप इसको फोर्टी सिक्स में लिखेंगे ना, फोर्टी सिक्स, तो देखिए यहाँ पर बच जाएगा, यहाँ पर सिक्सटीन तो वंस में हो जाएगा और थ्री बच जाएगा तो वो हो जाएगा टेंस में। तो इसे इस तरह से भी लिखा जा सकता है फोर्टी सिक्स को three tens plus sixteen ones में। थर्ड ऑप्शन है, थर्ड क्वेश्चन है the shaded part of the leaves has a fraction form. तो यहाँ पर हो जाएगा two by five. Fraction form को, अ, जब चेंज करते हैं हम किसी भी शेडेड पार्ट को तो ऊपर करते हैं शेडेड पार्ट को, नीचे लिखते हैं टोटल, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर देखिए राउंड्स हैं, four time, uh, four four three time है, can be written in the form of multiplication four time three. Which of the following is equal to four into two, answer हो जाएगा एट। तो यहाँ पर हो जाएगा option fourth correct. If we divided, uh, divide these balls into group of 4, how many group will be formed? तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री, थ्री ग्रुप्स बन जाएंगे फोर में, फोर फोर के। What is the sum of 345 and 435? तो answer हो जाएगा 700 plus 80. 384 minus करेंगे 217 को तो answer बचेगा 167. On divided, dividing 9 kilos equally among 3 monkeys, every monkey, everyone will get 3 3 kilos. The correct shaded for, uh, form of the fraction 1 by 3 is, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट, जो इक्वली पार्ट में डिवाइडेड है एक, अ, शेडेड पार्ट में, ठीक है। और शेडेड पार्ट एक है तो एक को ऊपर लिख दिया है और टोटल है थ्री, तो यहाँ पर ये इस तरह से ये हो जाएगा। तो डन होता है OCR BASELINE ASSESSMENT का solution. इसके साथ ही हम आगे की वर्कशीट के solution में देखने वाले हैं और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।